Welcome back students. Students, आज हम हिंदी व्याकरण में चैप्टर ट्वेल्व की स्टडी करेंगे, शब्द समूह के लिए एक शब्द। मतलब कि कई शब्दों की जगह केवल एक शब्द लिख देते हैं और उसका अर्थ भी वही होता है, तो उसे बोलते हैं शब्द समूह के लिए एक शब्द। अपनी बात को आसान बनाने के लिए हम शब्द समूह के स्थान पर एक शब्द का प्रयोग करते हैं। शब्द समूह के स्थान पर एक शब्द का प्रयोग करने से वाक्य छोटा और सुंदर हो जाता है। जैसे जो कपड़े सिलता है वो कौन होता है? दर्जी। उसे अब हम इस शब्द समूह के स्थान पर केवल दर्जी लिखेंगे तो भी उसका मतलब वही होगा जो कपड़े सिलता है, उसे क्या बोलते हैं? दर्जी। जो जूते बनाता है मोची। जो पढ़ाता अथवा पढ़ाती है अध्यापक अथवा अध्यापिका। जो डाक बांटता है डाकिया। अब ऊपर लिखे शब्द समूह तथा बॉक्सों में लिखे शब्दों पर विचार कीजिए। जो शब्द बॉक्सों में लिखे हैं वे अपने ऊपर लिखे शब्द समूहों को पूर्णतया स्पष्ट करते हैं। मतलब कि ये जो शब्द हैं, ये जो शब्द हैं, ये इनको पूर्णतया स्पष्ट करते हैं। इस प्रकार हम शब्द समूह या वाक्यांश के लिए एक शब्द का प्रयोग कर सकते हैं। इस प्रकार के शब्द शब्द समूह के लिए एक शब्द कहलाते हैं। तो ये जो है, ये शब्द इसका, इस वाक्यांश का पूरा मतलब बताता है। तो इन शब्दों को बोलते हैं एक शब्द समूह के लिए एक शब्द। अब ये कुछ शब्द समूह के लिए एक शब्द हैं, इन्हें हम याद करेंगे। जो किसी से डर नहीं डरता उसे बोलते हैं निडर। जो शहर में रहता है शहरी। जो गांव में रहता है ग्रामीण। जो चित्र बनाता है चित्रकार। जो मांस खाता है मांसाहारी।
जो मांस नहीं खाता है शाकाहारी, जो सब जानता है सर्वज्ञ, जो पढ़ता है विद्यार्थी, जो लिखता है लेखक, जो इलाज करता है चिकित्सक, जो सदा सच बोलता है सत्यवादी, जो मिट्टी के बर्तन बनाता है कुम्हार, साथ पढ़ने वाला सहपाठी, जो बाल काटता है नाई, जो कम बोलता है मितभाषी, जो ईश्वर में विश्वास रखता है आस्तिक, जो संभव न हो असंभव, जो दूसरों की भलाई करता है परोपकारी, जो कभी नहीं मरता अमर, कपड़े धोने वाला धोबी, दया करने वाला दयालु, रोज होने वाला दैनिक, जो समाचार लाता है संवाददाता, जो आज्ञा मानता है आज्ञाकारी, लालच करने वाला लालची, जो ईश्वर में विश्वास नहीं रखता नास्तिक, जो गाता है गायक, जो नाचता है नर्तक, जो खेती करता है किसान, जो सीमाओं की रक्षा करता है सैनिक। ये कुछ शब्द समूह के लिए एक शब्द थे जिन्हें आपको अच्छे से याद करना है। ये चैप्टर आपका फिनिश होता है।